लोग स्मूथ स्ट्रेट बाल पाने के लिए पता नहीं क्या क्या करते हैं। काफ़ी सारे लोग क्रेटिन करवाते हैं, पार्लर पे जाके महँगी महँगी स्मूथनिंग करवाते हैं, जिससे क्या है एक टाइम के बाद बाल आपके बेकार होना शुरू हो जाते हैं। अगर आप कंटिन्यू क्रेटिन ट्रीटमेंट लेते हैं तो, तो आपके बाल वैसे ही बने रहते हैं, अदरवाइज़ बेकार होना शुरू हो जाते हैं। तो मैं बिल्कुल ही नेचुरली होम मेड केराटिन आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और ये बिल्कुल ही नेचुरली है, कोई भी आपके बालों को हार्म नहीं करता और बहुत ज़्यादा पैसे भी खर्च नहीं होंगे और बहुत ही ईजीली आपके बाल जो है शाइन करेंगे, स्मूथ रहेंगे, प्लस आपके जो बाल है बहुत ज़्यादा स्ट्रेटन अप होंगे। तो चलो इसको बनाते हैं। बनाने के लिए मैं यहाँ पे उससे पहले बता दूँ, अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करें, शेयर करें। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ एक दो एग, आप एक भी ले सकते हो। अगर आप एग नहीं खाते तो यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो चावल, बॉइल्ड राइस और बनाना का। इसकी ऑलरेडी मेरे चैनल पे एक वीडियो पड़ी हुई है। तो जो लोग बना ये एग यूज़ करते हैं वो लोग अच्छे से दो एग या फिर अपने हेयर की स्ट्रेट लेंथ के अकॉर्डिंग इसको ले लें एग्स को। यहाँ पे मैं बहुत सारे पाउडर्स यूज़ करूँगी जो आपके बालों को नेचुरली आपके बालों को प्रोटेक्ट करते हैं, हेयर स्मूथनिंग का वर्क करते हैं, प्लस ग्रेइंग हेयर से बचाते हैं। तो यहाँ पे मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ एल्प्स गुडनेस के ही सारे पाउडर्स हैं। आंवला, आंवला का पाउडर है जो कि एल्प्स गुडनेस का आपके बालों की लेंथ बढ़ाता है, आपके बालों को हेयर फॉल से बचाता है। बाकी सारी बहुत सारी इसमें प्रॉपर्टीज़ हैं। देन उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ सिकाकाई। सिकाकाई का भी सेम वर्क है। ये सारे पाउडर्स जो हैं नेचुरली हैं और आपको बहुत इजीली आपको फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन, पर्पल पे मिल जाएंगे, तो वहाँ से जाके आप इसको बाई कर सकते हो और बहुत ही अच्छे इफेक्ट इनके रहते हैं, हंड्रेड परसेंट प्योर रहते हैं ये पाउडर्स। आप इस ब्रांड का नहीं लेना चाहते किसी और ब्रांड का भी आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ यूज़ करूँगी भृंगराज पाउडर। भृंगराज भी आपके बालों की लेंथ में, स्मूथनिंग में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। आप अगर भृंगराज का ऑयल नहीं यूज़ करते तो उसको यूज़ करके देखिए, आपकी सारी प्रॉब्लम जो है वो ट्रीट होंगी। ये पैक पैक एक ऐसा पैक है जो कि आपकी बालों की सारी प्रॉब्लम्स को दूर करेगा और चाहे आपकी डेंड्रफ हो, आपके हेयर फॉल हो, साथ ही साथ आपके बालों की हेयर न्यू हेयर ग्रोथ कराएगा, हेयर फॉल को रोकेगा। इसमें वो सारे पाउडर्स हैं, पाउ चीज़ें हैं जो आपके बालों की सारी प्रॉब्लम्स को ट्रीट करेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया था करी लीफ का पाउडर जो कि आपके बालों के लिए काफ़ी अच्छा रहता है, डेंड्रफ वगैरह के लिए प्रॉब्लम्स को ट्रीट करता है। नेक्स्ट उसके बाद है नीम पाउडर। नीम पाउडर आपकी डेंड्रफ हो रखी है या फिर जुएं वगैरह की प्रॉब्लम से वो सारी डील करेगा। उसके बाद मेरे पास था यहाँ लेमन का पाउडर। अगर आपके पास लेमन पाउडर नहीं है तो आप जो है लेमन का जूस भी यूज़ कर सकते हैं। ये खट्टा होता है, विटामिन सी होता है आंवला और लेमन में, जो कि आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है। और डेंड्रफ वगैरह की प्रॉब्लम है या फिर हल्के फुल्के स्काल्प पे जो आपके पैचेस टाइप के हो जाते हैं वो सारी चीज़ों को ट्रीट करता है।
एक्चुअली ये पाउडर्स मेरे बालों की ग्रो लेंथ के अकॉर्डिंग था। आप चाहो इसमें कम कर सकते हो चीज़ें और बढ़ा भी सकते हो क्वांटिटी इनकी। दो दो चम्मच मैंने सारे पाउडर्स को अच्छे से मिक्स कर लिया और थोड़ा सा बड़ा बाउल ले लिया, उसमें इसको मैंने डाल दिया जिससे कि अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद खट्टी दही लूँगी। एक्चुअली दही मेरे पास थी और थोड़ी सी कम पड़ गई थी, इस वजह से मैंने दही मार्केट वाली यूज़ करनी पड़ी मेरे को। एट द मोमेंट नहीं थी तो इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। दही में लैक्टिक एसिड होता है, प्लस आपके बालों में खट्टा होता है, जिसकी वजह से डेंड्रफ वगैरह थोड़ी बहुत होगी ना, उसको ट्रीट करेगा। आपके बालों में जो भी प्रॉब्लम्स है, जब ये सारा पैक जो लगेगा आपके बालों को क्रेटिन का वर्क करेगा, स्मूथनिंग देगा, आपके बालों में शाइन ऐड करेगा। उसके बाद मैं कुछ हेयर ऑयल्स यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, लाइक कैस्टर ऑयल हो गया, इसको मैं एक चम्मच दूँगी, जिससे क्या है मेरे बालों को मॉइस्चर भी मिले और नरिशमेंट भी मिले। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ बिश केयर का ऑलिव ऑयल, उसके बाद कैस्टर ऑयल। देन मैं यहाँ पे पाँच छः तरीके के मैंने हेयर ऑयल्स यूज़ किए, नरिशिंग हेयर ऑयल है, देन आंवला सॉरी आलमंड वाला हेयर ऑयल, और ये वाला पैक जो है बन के रेडी हो चुका है। इसको मैं इतना स्मूथ बनाना है कि इसमें कोई भी लम्स ना पड़े रहें। और ये आप मेरे बाल की पहले वाली कंडीशन देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा बेकार हो रखे थे बाल, और मैं ये सब सिर्फ एक ही यूज़ में आपकी जो भी कंडीशन होगी बालों की, आपको एक ही यूज़ में आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, आपके बाल काफ़ी हद तक शाइनी हो जाएँगे। अंडा दे रखा है, अंडा, अंडे में अच्छा खासा प्रो, प्रोटीन होता है, एक नेचुरल क्रेटिन का वर्क करता है। तो अगर हफ्ते में या फिर पंद्रह दिन में आप एक नॉर्मली अंडा या ये वाला पैक पूरा मिक्स करके लगाओगे तो आपकी नाइन्टी परसेंट जो प्रॉब्लम है बालों की आपकी ट्रीट होगी। और आपके बालों में जो भी प्रॉब्लम्स है लाइक जुएँ वगैरह की भी है, वो सारी चीज़ें इसमें नीम ऐड किया गया है, नीम का पानी है या नीम का पाउडर है, ये दोनों चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती है। नीम एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ रखता है, लेमन विटामिन सी का सोर्स है और आपके बालों को काफ़ी जो है अच्छे से प्रिवेंट करता है डेंड्रफ और इचनेस वगैरह वाली प्रॉब्लम्स को। इसको मैं अपने रूट्स पे लगाऊँगी, अपने टिप ऑफ हेयर तक लगाना, जैसे हम क्रेटिन लगाते हैं ना उस टाइप से। अगर आप खुद नहीं लगा सकते तो किसी की हेल्प से इसको लगाएँ। और उसके बाद ना इसको अच्छे से पूरे रूट्स तक tip of hair, hair length में पूरी अच्छी तरीके से लगा लें। देन उसके बाद कम से कम इसको एक घंटे रखें, एक से डेढ़ घंटे रखें और उसके बाद आप इसको हेयर वॉश करें। हेयर वॉश करने के बाद आपको इंस्टेंटली रिजल्ट्स आपके मिल जाएँगे और आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है आप खुद देखोगे काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट्स होंगे, नेचुरली होंगे, कोई भी आपको हार्म नहीं करेगा। देन उसके बाद आपके पैसे भी इतने वेस्ट नहीं होंगे जो आप क्रेटिन कराते हो उसमें काफ़ी सारे पैसे वेस्ट होते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए आप कमेंट ज़रूर करें और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें, उनको भी इस चीज़ का इफ़ेक्ट मिले। तो मिल मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all, take care and please like share and subscribe.